इसमें electric field lines दी हुई हैं हमें। सो electric field lines कुछ ऐसे हैं। So this is the pattern of electric field lines. पहले electric field lines के बीच में जो distance है बाद में वो डबल हो गया। तो यहाँ पे अगर electric field lines के बीच में distance d है तो यहाँ पे वो distance हो गया two D. If a charge particle takes time to move a distance x in left region, तो left region में एक पार्टिकल अगर x distance चलता है तो वो x distance चलने में उसको टी टाइम लगता है, ये हमको क्वेश्चन बोल रहा है। Then how much time it will take to travel same distance in right region. तो यहाँ पे अगर राइट region में वो x distance चलेगा, x distance चलेगा राइट region में, तो उसको टाइम कितना लगेगा, let us say capital T time लगता है और हमको यही निकालना है। तो हम सॉल्यूशन में क्या लिखेंगे कि जो चार्ज पार्टिकल है, क्योंकि ये electric field है, अब यहाँ पे अगर electric field E है तो यहाँ पे electric field E by two हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जब electric field lines के बीच में distance बढ़ जाता है तो electric field lines की स्ट्रेंथ भी कम हो जाती है। तो जहाँ electric field lines पास पास में होती हैं वहाँ पे electric field lines की स्ट्रेंथ भी ज़्यादा होती है, और यहाँ पे electric field lines की क्योंकि distance डबल हो गई तो स्ट्रेंथ उसकी आधी हो जाएगी। तो अगर यहाँ पे electric field intensity E है तो इस region में, राइट वाले region में आपके पास electric field intensity की वैल्यू होगी ई बाई टू। तो हमको पता है <clears throat> कि कोई भी मास है, अब उस मास का एक्सेलरेशन होता है, उस मास पे फोर्स लगता है एम इंटू ए, ठीक है, और यही एम इंटू ए वाला जो फोर्स है ये क्यू ई के बराबर होगा, राइट। यहाँ से हमको पता लग जाएगा कि कोई भी चार्ज पार्टिकल जिसका मास एम है, जिस पे चार्ज क्यू है और वो electric field में है, तो उसका एक्सेलरेशन कितना होता है, क्यू ई बाय एम होता है, ठीक है। अब मेरे को न्यूटन के थर्ड लॉ से, थर्ड इक्वेशन है न्यूटन की, उससे क्या पता है कि v square minus U square बराबर टू ए एस होता है, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास हम बात कर रहे हैं टाइम की, ओके, तो हमको टाइम की ज़रूरत है तो इसलिए हम यूज़ कर लेते हैं second equation, that is S equals to U T plus half A T square, ठीक है। अब हम मानते हैं कि लेट इनिशियली जो हमारा चार्ज था वो ज़ीरो इनिशियल स्पीड से चलना शुरू हुआ था, तो एस क्या हो जाएगा, हाफ ए टी स्क्वायर, ठीक है। अब एस जो उसने distance चला है उसको हम एक्स ले लेते हैं और ये हो जाएगा हाफ ए, एक्सेलरेशन हो जाएगा Q E by M into T square. तो यहाँ से टी क्या आ जाएगा मेरा, two x M by Q E का अंडर रूट, ये हो जाएगा मेरा टी। ऐसे ही मेरे को उस region में भी निकालना है, तो उस region में भी एस बराबर क्या होगा, हाफ ए टी स्क्वायर के, ठीक है ना, वहाँ टी कैपिटल टी स्क्वायर हो जाएगा, एक्सेलरेशन ए डैश हो जाएगा। तो वहाँ पे भी सेम एक्स distance चलना है उसने, हाफ की जगह हाफ ही आ जाएगा, एक्सेलरेशन हो जाएगा Q E by M into में टू, क्योंकि उस, इस केस में, सेकंड केस में जो electric field है वो ई बाई टू हो गई, तो यहाँ तो ई ही था, तो इस वाले केस में हम ई बाई टू सब्सटीट्यूट करेंगे, ठीक है, इंटू कैपिटल टी का स्क्वायर। तो मुझे कैपिटल टी निकालना है, तो ये जाएगा Four M X by Q E का अंडर रूट, ये हमारा हो जाएगा कैपिटल टी, ठीक है। अब इस कैपिटल टी को इस टी से कंपेयर करना है मेरे को, ये वाला टी और ये वाला टी दोनों को कंपेयर करना है। तो मैं यहाँ क्या लिख सकता हूँ, जो मेरा कैपिटल टी है उसको मैं लिख सकता हूँ two root two times into root two M X by Q E, ठीक है। क्योंकि ये जो पूरा का पूरा root two M X by Q E है, ये क्या है मेरा, ये स्मॉल टी है। तो इसका मतलब मुझे यहाँ से पता लगता है कि मेरा, मेरा जो कैपिटल टी होगा वो रूट टू टाइम्स हो जाएगा टी के, यानी कि अब यहाँ पे जो चार्ज को अगर वही चार्ज को अगर एक्स डिस्टेंस ट्रेवल करना है तो उसको रूट टू टी टाइम लगेगा इतना एक्स डिस्टेंस ट्रेवल करने में। तो हमने क्या करा, बस इसी को ऐसे भी लिख, लिख सकते हैं हम लोग, root two into root two M X by Q E, और इसकी वैल्यू हमने यहाँ सब्सटीट्यूट कर दी। So this will be the answer for question number one which is.